नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Karan solution 2.8 में आपका स्वागत है। देखिए, मैथ का प्रैक्टिस सेट एक पढ़ चुका है, उसमें देखिए कमेंट बॉक्स में बताइए आपने कितने सही किए हैं। हम प्रश्न तो बना ही रहे हैं, लेकिन आज दूसरा मैथ का प्रैक्टिस सेट डाल रहे हैं। देखिए, इसका पहला प्रश्न है। पहला प्रश्न देखिए, छः पॉइंट पाँच पाँच आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा। देखिए, भिन्न में बदलना है, काहे में बदलना है? भिन्न में। देखिए, यहाँ से पॉइंट हटाते हैं, दो जीरो बढ़ा लेते हैं, ठीक है। अब पाँच से काटते हैं, पाँच दूनी दस, पाँच जीरो जीरो, पाँच एक कम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, पाँच एक कम पाँच, तो एक सौ इकतीस बटे बीस, एक सौ इकतीस बटे बीस, बीस छक्का एक सौ बीस, बीस छक्का एक सौ बीस, कितने बचे? ग्यारह बटे बीस। तो आपका आंसर जो आएगा वो छः सही ग्यारह बटा बीस। कौन सा ऑप्शन होगा? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर दो देखिए, का मान बताना है। तो यहाँ पर देखिए क्या करते हैं, पहले ब्रैकेट को हल कर लेते हैं। चौदह से नौ जाएंगे कितना बचेगा? चौदह से नौ जाएंगे कितना बचेगा? पाँच प्लस नौ। फिर यहाँ पर क्या होगा? चार तीन सात माइनस तीन, छः से दो जाएंगे कितना बचेगा? चार। खोल देते ब्रैकेट, गुणे छः गुणे पाँच प्लस नौ गुणे सात माइनस चार तिया बारह, छः पंचे तीस, सॉरी तीन गुणे चार कर लेते हैं, छः पंचे तीस प्लस नौ सती तिरसठ माइनस चार तिया बारह। अब प्लस प्लस जोड़ लेते हैं, जीरो तीन तीन, छः तीन नौ, तिरानवे माइनस बारह, तिरानवे से बारह जाएंगे कितना बचेगा? इक्यासी। ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर तीन देखिए, छः करोड़ सात हजार निन्यानवे शब्दों में लिखा है, आपको अंकों में लिखना है। देखिए किस प्रकार से लिखते हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, करोड़, दस हजार के बाद लाख, फिर करोड़। अब देखिए छः करोड़, अब देखिए सात हजार लिखना है, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, सात हजार लिख लिया आपने। फिर लिखा है निन्यानवे, इकाई और दहाई, बीच में जो डॉट बचे हैं इनमें क्या करना है, जीरो बढ़ा देना है। अब देखिए ऑप्शन कैसे आप ढूंढेंगे, छः के बाद तीन जीरो सत्तर निन्यानवे, छः के बाद तीन जीरो सत्तर निन्यानवे, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर चार देखिए, दो संख्याओं का गुणनफल चार हज़ार चार सौ चौवालीस है, यदि इनका मासा महत्तम समापवर्तक चौवालीस है तो उनका लासा यानी लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा। तो लासा बराबर क्या होता है, सूत्र आपको पता होगा कि लासा बराबर होता है दो संख्याओं का, यानी दोनों संख्याओं का गुणनफल बटे मासा यानी महत्तम समापवर्तक। तो चार हज़ार चार सौ चौवालीस बटे चार हज़ार चार सौ चौवालीस बटे चौवालीस, चौवालीस से कम चौवालीस। अब देखिए दो अंक लेना है तो जीरो बढ़ाना है, तो चौवालीस से कम चौवालीस, तो इनका एलसीएम जो आया वो एक सौ एक आया। ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। प्रश्न नंबर पाँच देखिए, दो संख्याओं का मासा यानी महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक बारह तथा छियानवे है। यदि इनमें से एक संख्या चौंसठ है तो दूसरी संख्या क्या है? दोस्तों दूसरी संख्या पूछ रहा है तो क्या लिखेंगे? लासा गुणे लासा गुणे मासा बटे पहली संख्या, पहली संख्या, या पहली संख्या पूछ लेता तो बटे दूसरी संख्या। अब देखिए यहाँ पर जो लासा और मासा दिया है वो बारह और छियानवे, और पहली जो संख्या दी है वो चौंसठ दी है, पहली संख्या चौंसठ दी दी है। बारह अट्ठी छियानवे, बारह आठ बारह छियानवे, सोलह छक्का छियानवे, सोलह चक्कू चौंसठ, चार तिया बारह, छः तिया अठारह। तो इनका जो दूसरी संख्या इसकी होगी वो अठारह होगी। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर छः देखिए, एक बाग का क्षेत्रफल 221 वर्ग मीटर है, यदि इस बाग की एक भुजा 17 मीटर है तो एक इसका परिमाप क्या होगा? देखिए दोस्तों इसमें यह नहीं बताया है कि आयत का है या वर्ग का है, लेकिन आप समझिए अगर एक भुजा दी है तो दूसरी पूछा पूछ रहा है तो जाहिर सी बात कौन सा होगा, आयत ही होगा। तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है? आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। तो आयत का क्षेत्रफल दे रखा है 221 बराबर एक भुजा ही लंबाई दे रखी है 17 और चौड़ाई आपको पता नहीं है। अब तो चौड़ाई बराबर दोस्तों क्या होता है, 221 बटे सत्रह, सत्रह एकम सत्रह, सत्रह एकम सत्रह, कितना बचा यहाँ पर पाँच, सत्रह तिया इक्यावन। तो जो चौड़ाई आपकी आई वो आई तेरह मीटर, कितनी आई तेरह मीटर। अब पूछता है परिमाप यानी आयत का परिमाप, आयत का परिमाप होता क्या है? आयत का परिमाप बराबर दो लंबाई प्लस चौड़ाई, तो दो सत्रह प्लस तेरह, तो दो सत्रह और तेरह कितने होते हैं तीस, तीस दूना साठ मीटर। जो परिमाप होगा वो कितना होगा, साठ मीटर होगा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर होगा।
प्रश्न नंबर सात देखिए, एक अनार अठारह अनार अठारह अनार छियानवे रुपये में खरीदे गए तथा बीस प्रतिशत लाभ पर बेच दिए गए, एक अनार का विक्रय मूल्य बताओ। अच्छा, एक अनार का विक्रय मूल्य बताओ। देखिए अठारह अनार जो हैं, अठारह अनार छियानवे रुपये के हैं, तो एक अनार कितने का होगा? एक अनार छियानवे बटे अठारह। अब हमें इसमें बीस प्रतिशत का लाभ लेना है, एक सौ बीस बटे सौ, जीरो से जीरो कैंसिल, छः दूनी बारह, छः तिया अठारह, तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, बत्तीस दूना चौंसठ बटे दस बराबर छः पॉइंट चालीस, यानी छः रुपये चालीस पैसे। एक अनार पड़ेगा छः रुपये चालीस पैसे का। तो ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर आठ देखिए, गोविंद के पास एक सौ पचास रुपये थे, उसने आठ पॉइंट पचहत्तर रुपये प्रति कॉपी की दर से एक दर्जन कॉपियाँ खरीदी और एक पॉइंट साठ रुपये प्रति पेंसिल की दर से अठारह पेंसिल खरीदी तथा चौदह पॉइंट सात पाँच रुपये बाज़ार से घर तक किराया के रूप में खर्च किए। अब उसके पास कितनी राशि रही? देखिए वो जो है सबसे पहले आठ रुपये पचहत्तर पैसे, आठ रुपये पचहत्तर पैसे की बारह कापियाँ यानी एक दर्जन खरीदी। तो आप पहले इसका मूल्य निकालते हैं, बारह पंचे साठ, बारह सत्ती चौरासी, चौरासी और हासिल लगे इसमें छः, चौरासी छः कितने होते हैं नब्बे, बारह अट्ठी छियानवे, बारह अट्ठी छियानवे और नौ कितने होते हैं एक सौ, बारह अट्ठी छियानवे और नौ, नौ छः पंद्रह, एक सौ, एक सौ पाँच। अब दो स्थान बाद पॉइंट लगा देते हैं, इसका कोई महत्व नहीं रहा। दूसरी बात अब आती है एक रुपये छः पैसे, एक रुपये साठ यानी एक रुपये छः नहीं, एक रुपये साठ पैसे प्रति दर से अठारह कॉपियाँ खरीदता है, ये पेंसिल खरीदता है। अब अठारह जीरो जीरो, अठारह छक्का एक सौ आठ, हासिल लगे कितने दस, अठारह एक कम अठारह दस अट्ठाईस, दो स्थान बाद पॉइंट, यानी इतना उसने खर्च कर दिया। अब देखिए उसके पास जो है चौदह रुपये पचहत्तर पैसे, चौदह रुपये पचहत्तर पैसे वह किराए पर खर्च करता है। अब इनका योग कर लेते हैं, तो एक सौ पाँच पैसे जीरो जीरो और अट्ठाईस रुपये अस्सी पैसे, चौदह रुपये पचहत्तर पैसे। तो यहाँ पर जोड़ते हैं पाँच, आठ सात पंद्रह के पाँच, आठ पाँच तेरह, आठ पाँच तेरह और चार, तेरह और चार सत्रह, एक हासिल अठारह, दो एक तीन एक चार और एक, यानी एक सौ अड़तालीस रुपये पचपन पैसे वो खर्च कर देता है। उसके पास थे कितने? उसके पास जो शुरुआती में थे एक सौ पचास रुपये और जीरो जीरो पैसे। अब देखते हैं इसमें से घटा देते हैं, एक सौ अड़तालीस और पचपन पैसे घटाते हैं, कितना बचेगा? पाँच। यहाँ पर नौ, नौ में से पाँच गया, कितना बचा? चार, और यहाँ पर बचा दस, दस यानी फिर बचेगा नौ, नौ से आठ गया, एक रुपये पैंतालीस पैसे, सॉरी एक रुपये पैंतालीस पैसे, कुल सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर नौ देखिए, योगफल बताना है। तो योगफल आप इस प्रकार से करिए जिससे आपको सहूलियत रहेगी। छः पॉइंट के नीचे पॉइंट, फिर जीरो जीरो छः, पॉइंट के नीचे पॉइंट, फिर जीरो छः, फिर पॉइंट छः जीरो, योग कर लीजिए छः। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। प्रश्न नंबर दस देखिए, प्रश्न नंबर दस में दिया है कि मार्च सन 2004 में एक मोटरसाइकिल का मूल्य बयालीस हज़ार पाँच सौ रुपये था। फरवरी सन 2005 में यह मूल्य चौदह प्रतिशत कम हो गया। फरवरी सन 2005 में मोटरसाइकिल का मूल्य था। देखिए तो अब देखिए बयालीस हज़ार पाँच सौ का आप चौदह प्रतिशत निकाल लीजिए, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, चौदह पंचे सत्तर, चौदह दूनी अट्ठाईस, अट्ठाईस सात पैंतीस, चौदह चक्कू छप्पन और तीन उनसठ, यानी पाँच हज़ार नौ सौ पचास रुपये उस मूल्य में कमी आई। अब बचा क्या? तो बयालीस हज़ार पाँच सौ से उनचास, पाँच हज़ार, पाँच हज़ार, पाँच हज़ार नौ सौ जीरो और यहाँ पर बचा पाँच, यहाँ पर चौदह से नौ गए, चौदह से नौ गए तो कितना बचेगा? पाँच। अब यहाँ पर बचा ग्यारह, ग्यारह से पाँच गए कितना बचा? ग्यारह से पाँच जाएंगे कितना बचेगा? छः, और यहाँ पर क्या बचा? तीन। तो उस मोटरसाइकिल का जो मूल्य है वो बचा छत्तीस हज़ार पाँच सौ पचास। प्रश्न नंबर ग्यारह देखिए, प्रश्न नंबर ग्यारह में मान बताना है। देखिए पॉइंट हटाते हैं, जीरो बढ़ाते हैं। अब यहाँ पर तीन जीरो बढ़ाएंगे। अब काट लीजिए, बाईस से कम बाईस, बाईस चक्कू अट्ठासी और बाईस चक्कू अट्ठासी, बाईस चक्कू अट्ठासी, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल। अब यहाँ पर चार सौ चार बटे सौ, अब दो जीरो हैं, दो स्थान बाद पॉइंट आप लगा दीजिए, तो चार पॉइंट जीरो चार कौन सा ऑप्शन होगा? ऑप्शन नंबर सी सही होगा। प्रश्न नंबर बारह देखिए, शिव कुमार ने अठारह प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये तीन वर्ष के लिए उधार लिए, तीन वर्ष बाद उसे अंत में कितना मिश्रधन देना होगा? देखिए पी यानी मूलधन पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये है और आर यानी अठारह प्रतिशत क्या है, दर है, और समय दे रखा है एन, एन कितना दे रखा है, तीन वर्ष। अब भाई साधारण ब्याज होता क्या है? साधारण ब्याज बराबर पी गुणे आर गुणे एन बटा सौ, यानी आप पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये का अठारह प्रतिशत गुणे तीन और बटे सौ साधारण ब्याज निकाल लीजिए। अठारह पंचे नब्बे, अठारह पंचे नब्बे और नौ निन्यानवे गुणे तीन, तीन जीरो जीरो, तीन नवा सत्ताईस, तीन नवा सत्ताईस और तीन तीस, तीन हज़ार तीन जीरो जीरो, तीन नवा सत्ताईस, तीन नवा सत्ताईस दो उनतीस, दो हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये क्या आया, उसका ब्याज आया। अब आपको निकालना क्या है, मिश्र धन। मिश्र धन कितना था इसका, पाँच हज़ार पाँच सौ पचास रुपये तो था मूल, पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये मूलधन था, ब्याज बना दो हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये, तो जीरो सात नौ पाँच चौदह के चार पाँच दो सात एक आठ, तो आठ हज़ार सात सौ सत्तर रुपये उसे देना होगा, आठ हज़ार चार सौ सत्तर रुपये। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर तेरह देखिए, छः सौ पचास रुपये का तीस मास का साधारण ब्याज तेरह रुपये है, तो वार्षिक ब्याज की दर क्या है? देखिए यहाँ पर ब्याज दे रखा है तेरह रुपये और मूलधन दे रखा है छः सौ पचास रुपये, एन यानी समय दे रखा है तीन माह, क्या दे रखा है, तीन माह। इसे वर्ष में बदलेंगे तो तीन को भाग कर देंगे, तीन को आप भाग करिए बारह से, ठीक है। अब आपको निकालना है दर, दर बराबर होता क्या है, ब्याज गुणे सौ बटे मूलधन और गुणे समय, तो बराबर ब्याज कितना है तेरह और गुणे सौ बटे मूलधन छः सौ पचास और गुणे तीन, बटे की संख्या ऊपर गुणे में चले जाएगी, तीन चक्कू बारह, तेरह पच्चे तेरह पच्चे पैंसठ, जीरो से एक जीरो कैंसिल, पाँच दूनी दस और दो चक्कू आठ, तो दर होगी आठ प्रतिशत। ऑप्शन नंबर सी सही होगा।
प्रश्न नंबर चौदह देखिए, रवि कार द्वारा आगरा से दिल्ली की ओर 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलना प्रारंभ किया। चार घंटे चलने के पश्चात उसे कुल दूरी की दो तिहाई दूरी तय कर ली। आगरा तथा बीच की दूरी क्या है? देखिए, वो जब चार घंटे चलता है, चार घंटे चलता है, उसकी स्पीड है चालीस किलोमीटर, तो चार घंटे में उसने कितनी दूरी तय की? चार चक्कू सोलह, यानी एक सौ साठ किलोमीटर। चार घंटे में उसने दूरी भैया तय कर ली, बोल रहा है 160 किलोमीटर। कितनी? 160 किलोमीटर। एक बार ये कहता है उसने दो तिहाई दूरी तय कर ली, यानी 160 है। यह ये बात और ये बात आपस में बराबर है, तो 100 प्रतिशत निकालते हैं, दूरी कितनी है? 160 गुणे तीन बटे दो, दो अट्ठे सोलह, तीन अट्ठे चौबीस, पूरी दूरी कितनी हुई? 240 किलोमीटर। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। प्रश्न नंबर पंद्रह देखिए, पाँच बटा सात तथा सात बटा नौ के योग को निम्नलिखित रूप में प्रकलित किया जा सकता है, लिखा जा सकता है। देखिए, सात बटा पाँच बटा सात प्लस सात बटा नौ, आप इसको जोड़ना है तो तिरछी गुणा करिए, तो पाँच गुणे नौ प्लस सात गुणे सात, ठीक है, और फिर नीचे नीचे की गुणा होती है सात गुणे नौ। आपको इस ऑप्शन से ढूंढना है, इस प्रकार से ऑप्शन में ढूंढना है। पाँच गुणे नौ, पाँच गुणे नौ इसमें भी है, इसमें भी है, सब में है, नहीं हो पाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर है। प्रश्न नंबर सोलह देखिए, एक रेलगाड़ी शाम छः बज के तीस बजे हावड़ा से चलती है तथा अगले दिन प्रातः नौ पैंतालीस बजे दिल्ली पहुंचती है, तो रेलगाड़ी द्वारा लिया गया समय क्या है? देखिए छः तीस, ये शाम के बजे हैं, छः तीस शाम के। अब भाई आपको बारह बजाना है, तो बारह में कितना समय कम है इसमें? पाँच तीस, पाँच तीस है। अब सुबह नौ बज के पैंतालीस मिनट हो गए, तो नौ पैंतालीस इसमें से जोड़ते हैं, इसमें से नौ पैंतालीस, तो पाँच और चार तीन सात, नौ पाँच चौदह, तो चौदह घंटे तो ये हो गए और पचहत्तर यहाँ है, साठ मिनट का एक घंटा होता है, तो यानी पंद्रह घंटा पंद्रह मिनट का समय लगा। ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर। एक मिनट, एक मिनट। प्रश्न नंबर सत्रह देखिए, प्रश्न नंबर सत्रह में दिया है इकतीस गुणे दो, इकतीस गुणे दो प्लस उन्नीस पॉइंट बत्तीस भाग जीरो पॉइंट चौदह का मान बताना है। तो देखिए इसको कर लेते हैं, इकतीस दूना बासठ प्लस उन्नीस पॉइंट बत्तीस यानी दो पाँच और पटे पॉइंट चौदह, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, चौदह एक कम चौदह, चौदह एक कम चौदह, फिर कितना बचा यहाँ पर? चौदह एक कम चौदह और यहाँ पर बचा पाँच, तिरपन हुआ, चौदह तिया बयालीस, फिर कितना बचा? ग्यारह, चौदह अट्ठी एक सौ बारह, आठ दो दस, छः तीन नौ एक दस, कितना आया? दो सौ। ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर होगा। प्रश्न नंबर अठारह देखिए, दस मैचों में सचिन द्वारा बनाए गए रनों का औसत चौवालीस पॉइंट आठ रन था। यदि पहले पहले आठ मैचों में उसका औसत रन बयालीस रन था तो अंतिम दो मैचों में उसका औसत रन क्या है? देखिए दस मैचों का जो औसत रन था वो था चौवालीस पॉइंट आठ, तो इनका योग कितना होगा? चार सौ अड़तालीस। अब आठ मैचों का जो था वो बयालीस था, अब इनका योग कितना होगा? आठ दूनी सोलह, आठ चक्कू बत्तीस सौ एक तैंतीस, इनका अंतर करिए तो यहाँ पर कितना बचा? दो, और यहाँ पर कितना होगा? एक और एक, एक सौ बारह इनका अंतर आया। दो मैचों का औसत पूछता है तो औसत बराबर क्या होता है? आंकड़ों का योगफल बटे आंकड़ों की संख्या। दो पंचे दस, दो पंचे दस, दो छंग बारह, यानी औसत जो था अंतिम दो मैचों का वो छप्पन का था। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। प्रश्न नंबर उन्नीस, पाँच सेंटीमीटर भुजा वाली वर्गाकार टाइलों की संख्या जो एक कमरे के फर्श में जिसकी माप दो पॉइंट छः मीटर गुणे तीन पॉइंट पाँच मीटर को बनाने में कितनी लगेंगी? देखिए तो कमरे का क्षेत्रफल क्या होगा? दो पॉइंट छः, ठीक है, दो पॉइंट छः लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, आयताकार है ना, तो इसको सेंटीमीटर में बदलने के लिए क्या करेंगे? सौ से गुणा तीन पॉइंट पाँच, इसको भी सौ से गुणा कर देते हैं, ठीक है। अब बटे में क्या करना है? वर्ग का क्षेत्रफल, वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है? भुजा स्क्वायर, यानी पाँच गुणे पाँच। अब देखिए यहाँ पर दो स्थान बाद पॉइंट लगा देते हैं क्योंकि यहाँ पर एक स्थान यहाँ है, एक स्थान यहाँ है, तो ये सौ से सौ कैंसिल, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूनी दस, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूनी दस, छब्बीस दूना बावन और एक जीरो, और सात से गुणा करते हैं, सात जीरो में जीरो, सात दूनी चौदह, सात पचे पैंतीस एक छत्तीस, यानी जो टाइलों की संख्या लगेगी वो तीन हज़ार छः सौ चालीस। ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर होगा।
प्रश्न नंबर बीस देखिए, एक पॉइंट जीरो एक को प्रतिशत में बदलना है। तो एक पॉइंट जीरो एक सबसे पहले क्या करते हैं, दशमलव हटाते हैं तो दो जीरो बढ़ा लेते हैं। प्रतिशत के लिए क्या करते हैं, सौ से गुणा कर देते हैं, सौ से सौ कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ पर इसका मान आया एक सौ एक प्रतिशत, एक सौ एक प्रतिशत। ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही होगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा। दोस्तों ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगे तो ज़रूर शेयर कर देना, सब्सक्राइब भी कर लेना अगर नए व्यूअर्स हैं, और अपने दोस्तों को बताइए कि navoday के लिए हम दिन रात एक कर देंगे। रीजनिंग का भी एक वीडियो डाल चुके हैं, उसका सलूशन भी देंगे और आंसर की भी साथ में दे चुके हैं, और आगे से आगे अच्छे से अच्छे मैथ और इंग्लिश साइंस सब कुछ चलाएंगे। साथ देते रहिए। धन्यवाद दोस्तों।